64 मेगा पिक्सल क्वार्ड कैमरा सेट अप, स्नाप ड्रेगन 700 कंपीजी, 120 हर्स हाई रिफ्रेश रेश डिस्प्लेट, 33 वार्ट फॉस्ट चार्जर और 5000 एमेज की बड़ी बेंट, 5G स्मार्टफोन विट 12 बेंट्स नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो स्पेशली मेडिल क्लास लोगों के लिए ही बनाई गई है, क्योंकि पजट होता है उनका एप्रॉक्सिमेटली 15,000 टॉपीज और लेना चाते हैं, एक बड़िया टिकाओ स्मार्टफोन, तो मैं इस वीडियो में पूरा बताऊंगा, वीडि रोलाफ G51, ये एक ट्रूली 5G स्मार्टफोन है, और जैसा कि आप जानते हो कि मोटरोला के स्मार्टफोन काफी पिकाओ होते हैं, इस स्मार्टफोन में मिलेगा आपको एक पावरफुल कॉलकॉम स्नेपड्रेगन 480 प्रोफुल HD प्लच दिस्पले IPS पैनल, और मिलेगी आ एक्सपिरियंस काफी अच्छा रहने वाला है, एक्सपिरियंस रहेगा, या मोटरो के फोन लेने के बाद आल्टू-फाल्टू के एप्लिकेशन से आप बज्जा हुए और आपको रहेगा एक्सपिरियंस मात्र 15,000 के अंदर अंदर, तो नमबर चार पी जो स्मार्टफोन है, वो है Poco M2 Pro, और जैसा कि आप जानते हो Poco के फोन में गेमिंग का एक्सपिरियंस काफी अच्छा रहता है, ये प्रोसेसर काफी अच्छे देते हैं, तो 16.5 इंचे सेंटीमीटर की स्पीड डिस्प्ले है, फुल एच्टी प्लेस डिस्प्ले एंड कॉलकम भी है, हाला कि इतनी क्लियर नहीं है, में जो फोकस है, ये गेमर्स के लिए एक वर्दान होने वाला है, क्योंकि इसका स्नैपड्रेगन 700DG आपको एक एक एल्टीमेट एक्सपिरियंस देने वाला है, मात्र 15,000 के अंदर अंदर, और जैसा कि आजकल सारी ही कंपनियां बहुत सारी ग्रेविटी मीटर्स और ये बहुत सारी चीज़े होती है, तो ओवरल एक्सपिरियंस सही रहेगा, पोको का ये फॉन है, आप खरीज सकते हैं, नमर तीन पर जो फॉन है, वो फिट से मोटरोला G40 है, क्योंकि या मोटरोला के फॉन्स बहुत तेजी से अपग् कर रहा है, और फिट से धमाकेदार प्रोसेसर के साथ अपने फॉन्स को ले कर रहा है, इस पूरी लिष्ट में सबसे भयानेक प्रोसेसर जो है, क्वालकॉम स्नेप्ट्रेगन 732G Full HD Plus डिस्प्ले, हलांकि रैम इसकी 4GB और स्टोरेज 64GB, 6000 mAh की बैंटरी, और चार्जिंग कि इसमें smooth display side fingerprint नहीं है, यानि कि back main fingerprint आपको इसमें मिलेगा, तो यार वीडियो अच्छी लग रही हूँ, तो चैनल को subscribe कर दो, इतनी मेरे को अमीद है कि आपके अंगूट है में जान होगी कि subscribe बटन तब ही जाएगा, ऐसी और informative, अगर आपको और किसी भी बजट का phone है, तो मेरी चैनल पर सारी की सारी वीडियो पड़ी हैं, और केवल मैं ये सारा काम आपके लिए करता हूँ, तो यार एक like कर देना और नीचे comment section में भी कर देना जो कुछ करना है, तो यार नमबर दो पे जो smartphone है, वो है Realme 8i Ray, Realme 8i नया phone launch हुआ था कुछ दिन पहले ही, और इसने मचा दिया है, मार्केट में बावाल, यान की 15,000 की segment में इसने अपनी एक अलगी lead बना ली है, इसमें आपको dynamic RAM मिलती है, 120Hz का high refresh rate मिलता है, 5000 image की massive battery, full HD plus display, G MediaTek, Helio G96 processor, charge VRAM, 18W for charging, 16MP का selfie camera, 15MP का main camera है, और 2MP के macro और G wide angle आपको दे दिये गा है, with AI, और 13,999 में, यानी 14,000 रुपे का आपको ये phone मिल जाएगा, एक रुपे की टॉफी का लेना, तो ये phone भी overall काफी अच्छा experience देने वाला है, gaming करो, editing करो, multitasking करो, overall, तो यह हर बात करते हैं, इस list में number one smartphone की ये है, Infinix Note 10S G96, यानी की MediaTek G96, processor आपको इसमें मिलेगा, full HD display, with 8GB RAM, 128GB storage, 5000 image की ब 33W की फॉट चार्जिंग, 50MP का टर्पल कैमरा सेट अप, 16MP की सेलफी, और 14,900 रुपे